जय हिंद दोस्तों, कैसे हो आप सभी? आप सभी का फिर से एक नई वीडियो में स्वागत है। दोस्तों C S F head constable ministerial 2019 के एडमिट कार्ड आ चुके हैं। ये लास्ट वीडियो में भी बताया था और आपको हर जगह मिल जाएगा। लेकिन दोस्तों, जिन लोगों के एडमिट कार्ड नहीं आए हैं उनका क्या कि उन लोगों ने पीएसटी भी दिया था, री पीएसटी भी दिया था और अब तक उन लोगों के एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं हो पाए हैं या पुराने एडमिट कार्ड उनके शो कर रहे हैं जो उनके पीएसटी वाले एडमिट कार्ड दें। तो ऐसे केस में दोस्तों आप लोगों को क्या करना है, या जो लोग अपना आईडी पासवर्ड भूल गए हैं, जो रजिस्ट्रेशन आईडी पासवर्ड भूल गए हैं और एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं कर पा रहे हैं, तो दोस्तों ऐसे में आप लोगों को नीचे हेल्पलाइन नंबर दिया हुआ है, आप उस हेल्पलाइन नंबर पे कंटिन्यूसली कांटेक्ट करें और एक ईमेल आईडी भी आप लोगों को दी हुई है, आप एक बार C I S F recruitment dot in portal check करें, उसमें आपको हेल्पलाइन नंबर और ईमेल आईडी दोनों मिली हुई है। आप उन दोनों पे ही अपनी रिक्वेस्ट दें, ईमेल भी करें और उनको फ़ोन कॉल भी करें। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे में क्या होगा, एक तो आपका प्रोसीजर पूरा हो जाएगा और आप कंटिन्यूसली अपना जो है एडमिट कार्ड डाउनलोड करने की कोशिश करें। आप प्रॉपर ईमेल आईडी और पासवर्ड डाल करके कोशिश करें। जो लोग भूल गए हैं वो पासवर्ड फॉरवर्ड करके भी अपना पासवर्ड जनरेट कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, अगर फिर भी आप लोगों का एडमिट कार्ड डाउनलोड नहीं होता है तो आप कंसर्न जोनल हेडक्वार्टर में जा कर के भी आप अपना इशू पूछ सकते हैं कि मेरे फार्म के साथ क्या इशू है, मेरा एडमिट कार्ड क्यों नहीं आया। क्योंकि जो लोग डिस्क्वालीफाई हो गए हैं या जिन लोगों ने पीएसटी एक बार दे दिया था और उनको दोबारा बुलाया गया, वो वहाँ दोबारा नहीं पहुँचे, उन लोगों का शायद एडमिट कार्ड नहीं आएगा। ठीक है, एडमिट कार्ड उन्हीं का आएगा जिन्होंने अपना पीएसटी का प्रोसीजर कंप्लीट किया है। जिन लोगों को सेकंड टाइम बुलाया गया था री पीएसटी के लिए और जो लोग वहाँ गए और क्वालिफाई हुए उनका ही एडमिट कार्ड आएगा। तो आप एडमिट कार्ड के लिए टेंशन ना लें, डाउनलोड करने की कोशिश करें और अपनी हेल्पलाइन नंबर पे अपने प्रयास ज़रूर करें। फिर भी दोस्तों स्टार्टिंग में थोड़ी बहुत दिक्कत आ जाती है, तो जिन लोगों का एग्ज़ाम थोड़ा लेट है तो उनके एडमिट कार्ड की कोई टेंशन नहीं है क्योंकि बड़े आराम से आ जाएगा। जिन लोगों का एग्ज़ाम जल्दी है वो लोग अभी से प्रयास करना शुरू करते हैं। अगर कोई दिक्कत आती है तो दोस्तों मैं भी यहाँ से प्रयास करूँगा कि हेडक्वार्टर को ईमेल करके आप लोगों के एडमिट कार्ड डाउनलोड करवाए जाएं। तो ठीक है दोस्तों, आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद दोस्तों।